नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. यह वीडियो जो अभी अभी आपने देखा वो बनारस का है। जिस दिन मोदी बनारस की गंगा में डुबकी लगाने पहुंचे थे उसके ठीक अगले दिन का। अब समझ में आ रहा है कि पीएम मोदी को ऐसे ही बनारस में डुबकी नहीं लगानी पड़ रही है। उन्हें एहसास हो चला है कि अगर वो डुबकी नहीं लगाएंगे तो भाजपा डूब जाएगी। अखिलेश यादव के रोड शो में जनसैलाब उमड़ रहा है। इन लोगों को बुलाने के लिए मोदी की तरफ परिवहन विभाग को नहीं झोंकना पड़ा है, कलेक्टर एसपी को कंडक्टर नहीं बनाना पड़ा है, रुपया पैसा भाड़ा नहीं देना पड़ा है। लोग अपने आप चलकर अखिलेश यादव और ओम प्रकाश राजभर की एक झलक पाने के लिए दूर दूर से पहुंच रहे हैं। और ये लोग जहां भी जा रहे हैं मोदी का बनाया हुआ माहौल पोंछ दे रहे हैं। याद कीजिए, ओम प्रकाश राजभर ने भाजपा का साथ छोड़कर समाजवादी पार्टी से हाथ मिलाते हुए कसम खाई थी कि हम पूर्वांचल में बीजेपी को दिन में तारे दिखा देंगे। उन्होंने चेतावनी दी थी कि नरेंद्र मोदी के बनारस तक में बीजेपी को सीट के लाले पड़ जाएंगे। इस चेतावनी को भारत की पूरी राजनीति में चाहे जिसने भी हल्के में लिया हो, लेकिन मोदी का दिल दहल गया है। इसीलिए उनकी हालत ऐसी हो गई है कि आधी रात को पसीने पसीने में तरबतर हो जाते हैं और सुबह होते ही बनारस की ओर भागते हैं। अखिलेश यादव ने इसका मजाक उड़ाते हुए इटावा में कहा था कि मोदी को अब बनारस में ही रह जाना चाहिए। एक क्या पूरे तीन महीने तक बनारस में ही रहे, पूरे चुनाव तक तो अच्छा है। काशी अच्छी जगह है, आखिरी समय में काशी में रहने की परंपरा है। बाद में उन्होंने इसे सुधारते हुए कहा था कि वो सरकार के अंतिम समय की बात कर रहे थे। देखिए कि जब मोदी नहा रहे थे तो आदित्यनाथ योगी होने के बाद भी गंगा में नहीं उतरे, दूर खड़े होकर ताकते रहे कि मोदी के आचमन अनुष्ठान की शूटिंग ठीक से चल रही है कि नहीं। अखिलेश यादव ने इस पर चुटकी लेते हुए यह कहा कि मुख्यमंत्री जानते हैं गंगा साफ नहीं हो सकती, इसलिए उन्होंने डुबकी नहीं लगाई। सीएम योगी और पीएम मोदी के वाराणसी दौरे पर तंज कसते हुए अखिलेश यादव ने कहा कि डबल इंजन की सरकार किस कदर यूपी की मौजूदा सरकार को दरकिनार कर रही है, इसका अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि सीएम योगी को पीएम मोदी अकेला छोड़ दे रहे हैं। यूपी में जिसको दूल्हा बनना है उसी को किनारे खड़ा कर दिया है।
2017 का चुनाव बीजेपी ने दो ही क्षेत्रों के दम पर जीता था, गौर कीजिएगा, पूर्वांचल और पश्चिमी उत्तर प्रदेश। तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में तीनों कृषि कानूनों को वापस ले लेने के बाद भी भाजपा नेपथ्य में जाती हुई नजर आ रही है। तो पूर्वांचल में अखिलेश यादव और ओम प्रकाश राजभर ने मोदी योगी के पैरों तले से जमीन खींच ली है। अखिलेश यादव कहते हैं कि सहयोगी दलों ने बीजेपी के लिए दरवाजे पर छिटकिनी लगानी शुरू कर दी है। भाजपा के साथ मौजूद सभी सियासी राजनीतिक दल अब समाजवादी पार्टी के साथ जुड़ते जा रहे हैं। 2022 के चुनाव में भाजपा का सफाया होने जा रहा है। लोग उसकी नफरत, झूठ और बेईमानी की राजनीति से तंग आ चुके हैं, ये सब कह रहे हैं अखिलेश। उनकी सभाओं में उमड़ी भीड़ ने बीजेपी के माथे पर पसीना ला दिया है। न हिंदू मुसलमान काम कर रहा है, न मोदी का नाम काम कर रहा है, न विकास का गुब्बारा काम कर रहा है, न जय श्री राम का नारा काम कर रहा है। दो दिन के दौरे पर जौनपुर पहुंचे अखिलेश यादव ने बीजेपी पर निशाना साधते हुए कहा कि बीजेपी को अपने संकल्प पत्र की तरफ दोबारा देखना चाहिए। उसने वादा किया था कि किसानों की आय दुगनी हो जाएगी, लेकिन वो हो गया है कंगाल। वादा किया था कि चीजें सस्ती होंगी, पेट्रोल 100 के पार चला गया, सरसों का तेल 200 के पार चला गया। कहा था 2 करोड़ रोजगार हर साल देंगे, जिसकी थी उसकी भी चली गई। आम आदमी की कमाई आधी रह गई है और महंगाई दुगनी हो गई है। अखिलेश यादव लोगों से पूछते हैं कि कमाई कम होने पर और महंगाई दुगनी होने पर आम आदमी में खुशहाली कैसे आ सकती है, यह भाजपा को बताना चाहिए। वो कहते हैं कि भाजपा ने खेती और किसानी के काम को बर्बाद करने का बीड़ा उठा लिया है। 3 काले कृषि कानून लाकर किसानों का अपमान किया गया और इस दौरान लगभग 700 से अधिक किसानों की जान गई। आज बड़े पैमाने पर रोजगार की कमी है। उन्होंने भाजपा से सवाल पूछा कि कोई बताए उत्तर प्रदेश में नौजवानों के लिए रोजगार के लिए कितने बड़े पैमाने पर निवेश हुआ है। बड़ी-बड़ी परीक्षाओं में पेपर लीक हो रहे हैं तो कई बार परीक्षाओं को स्थगित करना पड़ गया। उन्होंने कहा कि हालत यह हो गई है कि बीजेपी के मौजूदा सांसद और विधायक तक अभी गांवों में नहीं घुस पा रहे हैं। ये वो सवाल हैं जिनसे मोदी और योगी भागना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि काशी, मथुरा और अयोध्या पर बात हो, हिंदू मुसलमान पर बात हो, पाकिस्तान और इमरान पर बात हो। लेकिन जब कोई उन्हें बार-बार रोजगार और महंगाई पर खींचने की कोशिश करता है तो वो बिलबिला उठते हैं और इसी बिलबिलाहट में मोदी गंगा में कूद जाते हैं।
जौनपुर में भी अखिलेश यादव के साथ ओम प्रकाश राजभर मौजूद थे। वो जहां भी गए लोगों का रेला उमड़ रहा था। उन्होंने आनन फानन में किए गए मेडिकल कॉलेज के उद्घाटन को निशाने पर ले लिया। अखिलेश यादव ने मेडिकल कॉलेज की तस्वीर को ट्वीट किया और इसको ट्वीट करते हुए लिखा कि यह है आधुनिक खंडहर। भाजपा के राज में जौनपुर मेडिकल कॉलेज अभी तो खुद बिस्तर पकड़े हुए हैं, पता नहीं कब यह जनता का इलाज करने लायक होगा। अब 22 के चुनाव में जनता भाजपा का इलाज करेगी। जौनपुर के मेडिकल कॉलेज का वर्चुअल उद्घाटन मोदी ने देखिए कि 25 अक्टूबर को आनन फानन में सिद्धार्थनगर से किया था, आधा अधूरा बना था। लेकिन इस मेडिकल कॉलेज की नींव रखी गई थी 27 सितंबर 2014 को अखिलेश यादव ने रखी थी। इसे बनाने के लिए पांच सौ चौवन करोड़ रुपए की राशि भी तय कर दी गई थी। भाजपा सरकार ने आने के बाद केवल इसका नाम बदला है। नाम बदलने के शौकीन योगी आदित्यनाथ ने इसे उमानाथ सिंह स्वशासी राज्य चिकित्सा महाविद्यालय कर दिया। लेकिन सवाल है कि क्या इससे भाजपा की हालत भी बदल जाएगी? देखिए कि पूर्वांचल में लगभग एक सौ चौवन सीटें पड़ती हैं। इसमें से 2017 में 100 से ज्यादा सीटें भाजपा ने अकेले जीती थी, लेकिन अपना दल और राजभर के साथ मिलकर। इस बार राजभर समाजवादी पार्टी के साथ हैं, अपना दल टूटकर आधा समाजवादी पार्टी के साथ जा मिला है। अखिलेश यादव और ओम प्रकाश राजभर की सभाओं में बिना बुलाए हुए बेहिसाब लोग पहुंच रहे हैं। सोचिए कि टीवी वालों तक अपनी बुलेट मोटरसाइकिल छोड़कर अखिलेश यादव की बस पर सवार हो रहे हैं। उन्हें कहना पड़ रहा है कि मोदी लाख गंगा नहा लें, लेकिन इस बार बनारस की हवा भी बदली हुई है और गंगा का पानी भी। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा ख्याल है कि आपको फौरन कर लेना चाहिए। अगर आप हमारा वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो आप सब्सक्राइब बटन देखिए, और अगर फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज पर जाइए, लाइक कर लीजिए, फॉलो कर लीजिए। और मेरा कहना है कि अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तब भी यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तब भी हमारे फेसबुक पेज को लाइक कर लीजिए। नमस्कार।